Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ singhade ke aate और lauki ke pakode, जो कि falahari pakode हैं। इन्हें स्पेशल व्रत में ही बनाया और खाया जाता है। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Singhade ke aate ke pakode बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है लगभग 200 ग्राम singhade ka aata, जिसको कि मैंने मैदे की छलनी में छान लिया है। उसके अलावा मैंने यहाँ पर ली है लगभग 200 ग्राम लौकी, जिसका मैंने छिलका उतार कर उसको कद्दूकस कर लिया है। और मैंने यहाँ पर कुछ बारीक कटा हुआ फ्रेश hara dhaniya लिया है। सूखे मसालों में मैंने यहाँ पर लिया है लगभग 4 से 5 बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा चम्मच Jeera, एक चौथाई चम्मच Kali mirch powder, एक चम्मच Sendha namak। अब सबसे पहले हम इन सारे सूखे मसालों को इस singhade ke aate के अंदर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, मैंने सारे सूखे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है singhade ke aate में। अब हम इसमें डालेंगे ये कद्दूकस की हुई लौकी और साथ में ये बारीक कटा हुआ फ्रेश धनिया भी ऐड कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसमें कद्दूकस की हुई लौकी और बारीक कटे हुए हरे धनिया को इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इसे चम्मच या हाथ की हेल्प से अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका एक अच्छा सा बैटर रेडी करेंगे पकौड़े के लिए। हम इसमें सारा पानी एक साथ ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके ही हमें इसमें पानी डालना है। ये देखिए, मैंने इसका एक गाढ़ा बैटर बनाकर रेडी कर लिया है। अब ज़रूरत के अनुसार हम इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, आप जितना तीखा खाना चाहें। अगर आप लाल मिर्च पाउडर को स्किप करना चाहते हैं तो हरी मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा दें। आप देख सकते हैं हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी। हमारा बैटर बहुत ज़्यादा लिक्विड नहीं होना चाहिए, हल्का सा गाढ़ा ही होना चाहिए, क्योंकि ये singhade ke aate और lauki ke pakode हैं। अब हमारा बैटर पकोड़े बनाने के लिए पूरी तरह से रेडी है। मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। हमें इन पकौड़ों को डीप फ्राई करना है। हम ऑयल को अच्छे से गर्म करेंगे। तेज़ आंच पर हमें ऑयल को गर्म करना है।
उसके बाद ही हम इसमें पकोड़े डालेंगे। ये देखिए, हमारा बैटर पकोड़े बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है। हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं।
ये पकोड़े बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। ये देखिए, आप पकौड़ों को चम्मच या हाथ की हेल्प से भी बना सकते हैं, ये आपकी चॉइस है, आपको जो सूटेबल लगे। मैं यहाँ पर हाथ से बनाऊंगी पकोड़े।
आप पकोड़े की साइज़ छोटी या बड़ी अपने चॉइस के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। अब हम धीरे-धीरे करके बहुत ही केयरफुली इसमें पकोड़े के बैटर को डालेंगे, जितना इसमें आ सके। अब हमें गैस का फ्लेम मीडियम कर देना है ताकि हमारे पकोड़े जो है वो अंदर तक अच्छे से सिक सके, पक सके। अब हम इन पकौड़ों को मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारे पकोड़े जो है एक साइड से पक चुके हैं। अब हम इसकी साइड्स को पलट लेंगे, इन्हें अच्छे से अलट पलट कर लेंगे। उसकी दूसरी साइड्स को भी सिकने देंगे। अब लगभग पाँच मिनट और लगेंगे और हमारे पकोड़े बनकर रेडी हो जाएंगे। ये देखिए हमारे पकोड़े जो है वो बन चुके हैं। आप देख सकते हैं इनका कलर जो है गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब ये निकालने के लिए पूरी तरह से रेडी है। आप देख सकते हैं हमारे पकोड़े कितने क्रिस्पी, कितने कुरकुरे लग रहे हैं। अब हम इन सारे पकौड़ों को ऑयल से बाहर निकाल लेंगे, वरना ये जल जाएंगे। ये बिल्कुल परफेक्ट है। आप इन पकौड़ों को टमाटर की चटनी के साथ भी खा सकते हैं। ये देखिए मैंने सारे पकौड़ों को एक प्लेट में निकाल लिया है। अब ये खाने के लिए पूरी तरह से रेडी हैं। आपको मेरी ये छोटी सी फलाहारी पकौड़ों की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपको मेरी इसी तरह की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ की लिंक मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप देख सकते हैं हमारे पकोड़े कितने यम्मी बनकर रेडी हुए हैं, कितने क्रिस्पी, कितने कुरकुरे लग रहे हैं। ये खाने में भी बहुत ही पौष्टिक है क्योंकि हमने इसमें लौकी का यूज़ किया है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.